हाय फ्रेंड्स, मैं शहजाद हुसैन अपना यूट्यूब चैनल informationtech में आप सभी लोगों का स्वागत करता हूं। आज हम इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे कि अगर आपका आधार कार्ड कहीं खो गया है और उस आधार कार्ड में मोबाइल नंबर भी नहीं जुड़ा है तो उस आधार को कैसे आप पा सकते हैं। तो इसके लिए आपको पचास रुपये की ज़रूरत पड़ती है। तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो इसके लिए क्या करना है, किसी भी ब्राउज़र को ओपन कर लेना है। जैसे मे-, मेरे पास गूगल क्रोम है तो इसको मैं ओपन कर लेता हूँ। ओपन करने के बाद डायरेक्टली यहाँ पे सर्च बॉक्स में टाइप करना है UIDAI। टाइप करने के बाद इसको सर्च कर देना है। सर्च कर देने के बाद यहाँ पे फर्स्ट वाला जो लिंक ओपन होता है उस पर क्लिक करना है, UIDAI पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको ऑर्डर आधार रीप्रिंट का ऑप्शन आता है, उस पर क्लिक करेंगे। ठीक है, क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए फर्स्ट नंबर देकर लॉगिन का ऑप्शन आता है, इसमें आपको आधार नंबर चाहिए। ठीक है, तो यहाँ पे आधार नंबर डालेंगे। तो आइए एक मैं आधार नंबर डाल देता हूँ, तब तक के लिए वीडियो को पोस्ट कर देता हूँ। देखिए आधार नंबर डालने के बाद यहाँ पे कैप्चा फिल करना है। जैसे देखिए आपको कैप्चा फिल कर देता हूँ। देखिए इसके बाद अगर आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है तो डायरेक्टली सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे। रजिस्टर्ड नहीं है तो यहाँ पे टिक करेंगे my mobile number is not registered, और यहाँ पे एक ऑप्शन आ जाएगा मोबाइल नंबर डालने का। आपके पास जो भी मोबाइल नंबर हो, कोई दूसरा नंबर दे सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे एक दे देता हूँ। देने के बाद सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे। जैसे ही सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे तो जो नया मोबाइल नंबर दिए होंगे उस पर आपको एक ओटीपी भेजा जाएगा। देखिए जैसे मैं, मेरे पास ये आ चुका है ओटीपी, तो मैं इसको फिल कर देता हूँ यहाँ पे, सॉरी। देखिए यहाँ पे क्लिक करने के बाद डायरेक्टली सबमिट पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे टर्म एंड कंडीशन को क्लिक करना है और सबमिट पर क्लिक करेंगे। सबमिट पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए verify your Aadhaar details show कर रहा है, preview is not available for non registered mobile number. अगर आपका मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होगा तो यहीं पे आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे आपको आधार कार्ड आ जाएगा, आपका नाम आ जाएगा, पूरी डिटेल्स आ जाएगी। ठीक है, वहाँ पे देख सकते हैं रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर। लेकिन ये मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड नहीं है इसलिए आपको ऐसा शो कर रहा है। तो डायरेक्टली आपको मेक पेमेंट पर क्लिक करना है।
ठीक है, मेक पेमेंट पर क्लिक करेंगे तो डायरेक्टली आपको ये पेमेंट का पेज ओपन हो जाता है। तो यहाँ पे जैसे यहाँ पे अगर कार्ड से करना है तो कार्ड पर क्लिक करेंगे, नेट बैंकिंग से करना है तो नेट बैंकिंग पर क्लिक करेंगे। जैसे मान लीजिए मेरे को यूपीआई से करना है तो यूपीआई पर क्लिक कर देता हूँ। ठीक है, अगर यूपीआई में आपको ये इतना सारे यूपीआई है, कोई भी एक यूपीआई सिलेक्ट कर लीजिए। मैं यहाँ पे भीम यूपीआई सिलेक्ट कर लेता हूँ, यहाँ पे दे देता हूँ आपका यूपीआई का आईडी। देने के बाद डायरेक्टली इसे हम वेरीफाई करेंगे। उसके बाद डायरेक्टली प्रोसीड पर क्लिक करेंगे। जैसे ही प्रोसीड पर क्लिक करेंगे, यहाँ पे देखिए आपको भीम UPI mobile app and approve payment, ये आपको पचास रुपये का पेमेंट करना है। ठीक है, जो कि यहाँ पे यूपीआई पर यहाँ पे रिक्वेस्ट जा चुका है। ठीक है, यहाँ पे यूपीआई को ओपन करेंगे। ठीक है, तो आपको मैं पेमेंट करके दिखा देता हूँ। यहाँ पे यूपीआई का कोड डालेंगे। कोड डालने के बाद डायरेक्टली यहाँ, यहाँ पे आपको री यहाँ पे अप्रूव करेंगे। अप्रूव करने के बाद ठीक है, जैसा ही अप्रूव करने के बाद कर देंगे तो आपको ये पेमेंट हो जाएगा पिन डालने के बाद। और पिन डालने के बाद जब पेमेंट हो जाएगा तो एक आपको ऐसा रिसिप्ट डाउनलोड हो जाएगा। देखिए मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे। ठीक है, यहाँ पे देखिए order Aadhaar card reprint payment receipt. ठीक है, तो ये आपको देखिए पचास रुपया का ये हो चुका है, पेमेंट हो चुका है। यहाँ पे, यहाँ पे एस आर नंबर है, एस आर एन नंबर है, रिसिप्ट नंबर है, ट्रांजैक्शन आईडी है, रीप्रिंट अमाउंट आपको पचास रुपया लगा है तो यहाँ पे पचास रुपया शो कर रहा है। ठीक है, तो इसको कर देने के बाद आपको यहाँ पे देखिए your order Aadhaar reprint request is successfully placed, आपका सक्सेसफुली हो चुका है। Your order Aadhaar letter will be reprint within five working days by UIDAI. पाँच दिन के अंदर, पाँच वर्किंग डे के अंदर आपका ये रीप्रिंट करके बाय पोस्ट आपके घर में आ जाएगा। ठीक है, पोस्ट ऑफिस के द्वारा। तो इस वीडियो के माध्यम से देखकर आप आराम से आधार कार्ड रीप्रिंट करा सकते हैं, वो भी अगर मोबाइल नंबर रजिस्टर नहीं है तो। तो, तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और कोई भी प्रॉब्लम हो तो कमेंट करें। Thank you.